वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाईए नमस्कार दोस्तों बाग पगीचा में मैं निर्मला आपका हादिक स्वागत करती हूँ आज मैं आपको तुलसी के पौधे की देखभाल के बारे में बताने जा रही हूँ ये हमारा तुलसी का पौधा रहा, तुलसी के पौधे में अक्सर किड़े लग जाते हैं और हमारा पौधा बिल्कुल बरबाद हो जाता है। इसे मेरे ये तुलसी के पौधे में किगड़े लग गए हैं। तो तुलसी में किगड़े तो लगने का कारण में ये हैं कि एक तो उसे धूप में अच्छे से धूप नहीं मिलती है। तो हमें उसे एक अच्छे जहां पर अच्छा सा धूप आता हो उस जगह पर रखना चाहिए। और उसकी ज्यादा पानी नहीं डालना चाहिए उसमें। उसकी मिट्टी जब एकम सूख जाए तब पानी डाले। रोज हम जल चढ़ाते हैं तो जल हम थोड़ा कम मात्रा में ही चाहाएं। अधिक पानी डालने से भी माना पौधा खराब हो जाता है। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि ये तुलसी में कीड़े लग जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर ये कीड़ा लगा है अपकर देख पारें। तो ये काला काला ह। ये तील जैसा काला सा उसमें लग जाता है। और यहां पे भी आप देख सकती है कि यहां पे भी यह काला काला पुटीख रहा होगा है यह भी सित कीड़ा लग गया है ऐसे जगह जगह कीड़े लग के हमारी पत्तियों को तुलसी की पत्तिया बिल्कुल सूफ रही है तो इसके लिए हमें तुलसी के पॉध्य को पहले गीला कर लेना है किसी स्प्रे की साहता से हमारे यहां हलकेल की बारी सोरी इसलिए हमारे तुलसी पहले सी भींगी है नई तो हम इस प्रे से इसको भींगा लेते और फिर उसके बाद हम यह राख लिए है आप क्या कोई भी प जला के यह राख तयार कर सकते हैं यह बहुत बड़ा बहुत स्ट्रॉंग कमपोस्ट का भी काम करेगा आप यसे कमपोस्ट के रूप में भी किसी भी पौधे की जड़ में 15 दिन में एक बार डालें और तुलसी पर या फिर किसी भी पौधे में खिग्रे लगे हूँ तो उस किसी भी पौधे में आप हर जगा इसे बहुत ही अच्छे से डाल सकती हैं मैंने आपको कई सारे कमपोस्ट के बार में बताया है उसमें से यह भी एक हो मेट कमपोस्ट है इसे तुलसी में ऐसे भी कोई कि बाहरी कीट नासक या बाहरी खाद का प्रयोग नहीं करना ची जिनकित्क हमाने में प्रयोग करते हैं पर्सात में हैं गर मेर काढ़ा बना लिए या सुबह सुबह खाली पर खाले ते हैं तो हमें पुल्सी में से नहीं करोंओ french toc चिरकाव कर दिया है और इसे पूरे एक दिन तक हम ऐसे पड़े रहने दें दूसरे दिन हम चाहें तो इसको पानी से इस प्रेस हो सकते हैं तुल्सी की देखभाल के लीए और जरूरी बात है कि इसमें जो तुल्सी की मंजरी तुल्सी की फूल निकल आते हैं उसे भी हमें काट के जब तुल्सी के फूल निकाल देना चाहिए गर मुझे काट देंगे तो हमारी तुलसी ठीक ठाक रहेगी सुखेगी नहीं तो तुलसी मंजरी पकने के साथ ही तुलसी भी सुखने लग जाती और दूसरी सबसे महत्यों पूड़ बात यह है कि यह देखिए इस पौधे में तुलसी की इस पौधे में भी आंग कीड़ा ल बूरी ही रहनी चाहिए यह बिल्कुल भींगा नहीं होना चाहिए जैसे आप देख सकते मेरे गमले की मिर्टी बूरी है जब मिर्टी थोड़ा और सूख जाए अभी इतनी भींगी मिर्टी में पानी नहीं डालना चाहिए थोड़ा और सूख जाए तब इसमें पानी डाल जा पाए इससे हमारा पौधा हैल्दी रहेगा तो उम्मीद करती हूं दोस्तों की आपको आज का मेरा ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि और भी लोगों को इसका फाइदा मिल सकें फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक ऐसी ही यूस्फूल ट्रिक्स के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ दोस्टू